रामलाल तुम अपने बीवी से इतना क्यों डरते हो? मैंने अपने नौकर से पुछा, मैं डरता नहीं सहाब, बस उसके कद्र करता हूँ, उसका सम्मान करता हूँ, उसने जवाब दिया, मैं हसा और बोला, ऐसा क्या है उसमें, ना सूरत अच्छी है और ना ही पढ़ी लिखी है, जवाब मिला, कोई फर्क नहीं पढ़ता सहाब की वो कैसी है, पर मुझे सबसे प्यारा रिष्टा उसी का लगता है, जो रूप का गुलाम, मेरे मूँ से निकला, क्या, और कोई रिष्टा माइने नहीं रखता तेरे लिए, मैंने पुछा, उसने बहुत इत्मिनान से जवाब दिया, साहब, मा, बाप, रिष्टेदार नहीं होते, वो तो भगवान होते हैं, उन से रिष्टा नहीं निबाते, उनकी पूजा करते हैं, भाई बेहन के रिष्टे जन्वजात होते हैं, रोस्ती का रिष्टा भी मतलब का ही होता है, आपका मेरा रिष्टा भी ज दिवार के सब रिष्टों को पीछे छोड़कर हमारे हर सुक्तुक की सहभागी बन जाती है। आखरी सांसों तक। मैं अब बहुत ध्यान से उसकी बाते सुन रहा था। वो आगे बोला। साहब जी, पतनी सिर्फ एक अकेला रिष्टा नहीं है। बलकि वो तो पूरे का पूरा रिष्टों का भंडार है। जब वो हमारी सेवा करती है, हमारी देखभाल करती है, हमसे दुलार करती है, तब वो एक मा जैसी होती है। जब वो हमें जमाने के उतार चड़ाव से आगाह करती है और जब मैं अपनी सारी कमाई उसके हाथ पर रखतेता हूं क्योंकि जानता हूं कि वो हर हाल में मेरे घर का भला करेगी तब वो पिता जैसी होती है। जब हमसे सलाह करती है, मश्वरा देती है, परिवार चलाने के लिए नसिहते देती है, जगड़े करती है तब वो एक दोस्त जैसी होती है। आत्मा होती है, जो अपना सब कुछ सिर्फ हम पर निचावर करती है। मैं उसकी इज़त करता हूं तो क्या गलत करता हूं सहाब। एक अनपढ और सीमित साधुनों में जीवन निर्वाह करने वाली व्यक्ति से जीवन का ये मुझे एक नया अनुभफ हुआ। और वो कुछ ऐसा कि पत्नी के बीमार होने पर अगर पती सिर्फ सहला दे तो वो गुलामी नहीं होती। अगर पत्नी टिफिन बना रही हो तो पती बच्चों के बाल बना दे तो वो गुलामी नहीं होती। ऐसी बहुत से छोटी छोटी बातों को पती लोग सिर्फ इसलिए नजर अंदास कर देते हैं कि कहीं किसी ने देख लिया तो जोरू का गुलाम न बोल दे। जिन्देगी आपकी है। पत्नी आपकी है। उसके जिम्मेदारी आपकी है। लोगों के पास क्या है। सिर्फ जुबान जुबान नहीं चलाएंगे तो खाना कैसे बचाएंगे। ऐसे लोगों पर बिलकुल भी ध्यान ना दें। अपनी पत्नी से बेहत प्यार करें। पती पत्नी के रिष्टे की डोर बहुत कोमल होती है। आपसी प्यार और सम्मान से ही इसे मजबूत बनाया जा सकता है। दोस्तों स्टोरी को लेकर आपकी क्या राय है निचे कमेंट करके जरूर बताईएगा। और ऐसे ही और भी बहतरीन वीडियोज के लिए हमारा बेच जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।